हेलो दोस्तों दोस्तों जम्मू कश्मीर में आज एक बहुत ही बड़ी डिस्कवरी हुई है और इस डिस्कवरी के बारे में आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में इस डिस्कवरी के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों आप सभी ने जम्मू कश्मीर के आरबल का नाम सुना होगा, जो कि कुलगाम डिस्ट्रिक्ट का एक बहुत ही मशहूर वाटरफॉल है, जिसे नेग्रा फॉल ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। दोस्तों इस वाटरफॉल से तकरीबन डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर एक बहुत ही बड़ी डिस्कवरी हुई है फॉसिल्स की। जी हाँ दोस्तों, फॉसिल्स का एक बहुत ही बड़ा ज़खीरा, एक बहुत ही बड़ी साइट को डिस्कवर किया गया है आरबल वाटरफॉल के करीब। और बताया ये जाता है कि ये फॉसिल्स तकरीबन चार करोड़ से लेकर पाँच करोड़ साल पुराने हो सकते हैं और अगर ऐसा सही साबित हुआ तो जम्मू कश्मीर के लिए ये एक बहुत ही बड़ी बात होगी। इन फॉसिल्स को कश्मीर के दो लेक्चरर्स ने डिस्कवर किया, जिनमें एक का नाम है मंजूर जावेद और दूसरे का नाम है डॉक्टर रूफ हमज़ा। तो दोस्तों अब आप इस वीडियो में सुने कि डॉक्टर रूफ हमज़ा और मंजूर जावेद इन फॉसिल्स के बारे में क्या कहते हैं।
कैमरा।
मैं इसके लिए मुबारकबाद इनको देता हूँ कि जितनी मेहनत और लगन के साथ इन्होंने इस पर काम किया है, वाकई ये काबिल दीद है। तो ये जो ये कह रहे हैं हमारे उनके प्रिलिमिनरी रिसर्च है कि चालीस से पचास करोड़ साल पुराने हैं।
ये साइट हमने पहली बार देखी कि इतने हज़ारों में फॉसिल्स हैं वहाँ पे। और जब हमने थोड़ी सी अप, अपनी जगह पे तहकीक की, इंटरनेट या जो रिसर्च की है बाकी लोगों ने इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे, तो हमें पता चला कि ये तो डायनासोर्स से भी पुराने फॉसिल्स हैं।
रिसर्च पेपर्स का मुताला किया है, तो इंटरनेट का मुताला करने के बाद हमें पता चला कि कुछ ब्रेकियोपॉड्स इसमें हैं, कुछ एंसेस्टर्स ऑफ सी स्कॉर्पियंस हैं, तो ब्रायोजोन्स हैं, कुछ गैस्ट्रोपॉड्स हैं, कोरल्स हैं, ट्राइलोबाइट्स हैं। तो इसलिए जो मुतल्लिका इसमें रिसर्चर्स हैं वो आगे जाकर इस पे और रिसर्च करेंगे। तो सतही तौर पे इसको देखा है कि लगभग चार लाख फोर हंड्रेड सेवनटीन जो है सेवनटीन मिलियन ईयर्स से लेके four hundred eighty eight million years तक ये जो एरा है ये फैला हुआ है। और रिसर्च करने के साथ साथ इसमें बड़ा पोटेंशियल है एजुकेशन के हवाले से, रिसर्च के हवाले से, टूरिज़्म के हवाले से।